आप सभी छात्रों का आपके अपने परिवार में स्वागत है। आज महाशिवरात्रि है और काफी पावन दिन है और आप सभी को महाशिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। हर हर महादेव, बम बम भोले, शिव शंभू। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की खूबसूरत सी क्लास को। RRB ALP 2024 एक्सप्रेस सीरीज आप लोगों के लिए कंटिन्यू चल रही है, जहां पर सुबह 9 बजे हरीश एक्सप्रेस, 10 बजे आकाश एक्सप्रेस, 11 बजे Sahil Express आप लोगों के सामने आ रहे हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि हम आपको बहुत तरीके से सिलेबस भी कंप्लीट करा रहे हैं। ना केवल सिलेबस कंप्लीट हो रहा है, रिवीजन भी अच्छा हो रहा है। जिन्होंने फाउंडेशन कवर किया हुआ है हमारा, या फाउंडेशन जो पढ़ रहे हैं वो भी, तो दोनों चीजें कंबाइंड चल रही हैं। सिलेक्शन पूरा देंगे, सिलेक्शन 100% देंगे, ये आप लोगों से भी वादा किया है और इस मंच से भी वादा किया है आप लोगों के लिए। आइएगा शुरुआत करेंगे आज के चैप्टर की, चक्रवृद्धि और साधारण ब्याज को पढ़ना शुरू करेंगे। एक्सप्रेस बैच में सुबह 9 बजे हरीश भैया की क्लास चलती है, उसके बाद में आकाश एक्सप्रेस सुबह 10 बजे और Sahil Express सुबह 11 बजे आप लोगों के सामने आ चुकी है। आप लोगों को फिर बच्चे की डिमांड होती है सर प्रैक्टिस भी करनी है, मिक्स प्रैक्टिस भी करनी है, तो वो भी है, वो भी आपको यूट्यूब पर फ्री क्लास में मिलता है। 3 बजे कैच द मैथ, 6 बजे कैच द रीजनिंग और 10 बजे कैच द साइंस। और बहुत सारे बच्चे बहुत सारा आनंद उठा रहे हैं और चीजें सीख रहे हैं लगातार। आ, हमारे टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ सकते हैं, Telegram channel math by Sahil sir और quick tricks by Sahil sir official, ये दोनों टेलीग्राम चैनल हैं आप लोगों के लिए, जहां पर आप लोगों को मैं कंटिन्यू बेसिस पे पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराता हूं। और क्या सफलता का कोई शॉर्टकट आप लोगों के पास होता है क्या? अगर सफलता का कोई शॉर्टकट है तो जरूर बताएं। और जैसा कि मैं जानता हूं कि जीवन में जो कठिन परिश्रम है उसी, उसी के साथ ही आपको सफलता मिल सकती है, विकल्प नहीं है, मतलब ऑप्शंस नहीं है। आप कठिन परिश्रम करें। साथ के साथ महाशिवरात्रि पर आप लोगों के लिए 9 मार्च तक, 9 मार्च 2024 तक आप लोगों के लिए स्पेशल प्राइस रखी गई है, बेस्ट ऑफर वाली। अपनी एप्लीकेशन पर जाकर आप अपने सभी बैचेस को ले सकते हैं। एग्जाम कोई भी हो, तैयारी सिर्फ quick tricks by Sahil sir के साथ में, चाहे आप ALP की तैयारी करें, चाहे आप करें टेक्नीशियन, चाहे आप करें एनटीपीसी, चाहे जूनियर इंजीनियर, चाहे ग्रुप डी, सबकी तैयारी के लिए एक बार, एक बार एक ही बैच काफी है और वो बहुत बेहतरीन बैच है। आप सभी लोगों को पढ़ना है बस मन लगाकर। अगर आपकी इच्छा है पढ़ने की तो आपको कोई सिलेक्शन से नहीं रोक सकता। तो छह सौ रुपए ऑफर अपनी quick tricks by Sahil sir application पर आपको मिल जाएगा। इन सभी एग्जाम के लिए सिर्फ एक बैच लेना है, सारी सब्जेक्ट कवर हो जाएंगी। सर मैथ का बैच, मैथ का बैच शिवरात्रि के पावन दिन पर मात्र 599 में आपको मिलेगा। जाकर आज और कल में ले सकते हो आप और लेकर अपनी पढ़ाई शुरू करो।
अपनी एप्लीकेशन पर स्पेशल ऑफर चल रहा है quick tricks by Sahil sir application पर। चलिए साथ के साथ आप टेस्ट सीरीज भी ले सकते हो रेलवे की, क्विक ट्रिक्स टेस्ट सीरीज अपनी अलग एप्लीकेशन है, उस पर आपको रेलवे सेक्शन में टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। ठीक है भैया, चलिए। किस्मत का रोना रोने से कुछ नहीं होता, हर इंसान को उतना ही मिलता है जितनी वो कोशिश करता है। ये बात मैं आपको 100% श्योरिटी के साथ कह सकता हूं कि ये बिल्कुल सही बात है। आप चाहोगे कि पढ़ना है तो दुनिया की कोई ताकत आपको पढ़ने से नहीं रोक सकती है, और अगर आप चाहोगे कि आपको कुछ नहीं करना है तो दुनिया की कोई ताकत आपको पढ़ा नहीं सकती है, कोई ताकत आपकी नौकरी नहीं लगा सकती है, और रोना रोने से भी कोई नहीं रोक सकती है। और लिटरली आज की दुनिया में रोना रोना ज्यादा चल रहा है और होता नहीं है कुछ भी, सिर्फ रोते हैं। लेकिन अगर आप मेहनत करोगे तो आपको उतना ही मिलेगा जितनी की आप कोशिश कर रहे हो, उससे ज्यादा आपको नहीं मिल सकता। तो अगर आप सिलेक्शन ले पा रहे हो तो आपने कोशिश उस लेवल की की है, अगर आप सिलेक्शन नहीं ले पा रहे हो तो आपने कुछ कोशिश उस लेवल की की ही नहीं है। यह बात बिल्कुल सत्य है। चलिए आज स्टार्ट करते हैं अपना साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज। <clears throat> हेडिंग डाल लीजिए। पहले हम पढ़ेंगे simple interest. Simple interest का नाम ही सिंपल है बेचारे का, और काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक भी है, तो इसलिए इसका नाम simple interest पड़ गया। सिंपल का मतलब होता है साधारण, सिंपल साधारण सा, और इंटरेस्ट का मतलब होता है ब्याज, साधारण ब्याज। साधारण ब्याज से संबंधित जानकारी। साधारण ब्याज कौन सा ब्याज होता है? साधारण ब्याज सर ऐसा ब्याज होता है कि जहां पर किसी, किसी मूलधन पर किसी एक दर से एक समय के लिए लिया जाने वाला जो पैसा है वो ब्याज कहलाता है। इसी को ही हम साधारण ब्याज बोलते हैं। इस पी को हम प्रिंसिपल बोलते हैं, प्रिंसिपल को हम मूलधन बोलते हैं। ऐसा धन जिसे उधार लिया गया, आपकी आर आपकी दर कहलाती है जिसको हम रेट ऑफ इंटरेस्ट बोलते हैं। <clears throat> टी आपका आपका समय कहलाता है, और समय हम हमेशा वर्षों में लिखते हैं। टाइम हमेशा हम क्या लिखेंगे, ईयर्स में लिखेंगे। तो पूरी की पूरी नामकरण हमने कर दिया इसके ऊपर। ठीक है भैया, क्लियर है? हम्म, ठीक है। चलिए, रेशो का होमवर्क भी होगा अभिजीत, चिंता मत करो बेटा, है ना, सब कुछ सेट है दिमाग में। पहले हम ये पढ़ेंगे उसके बाद हम करेंगे, ठीक है। चलिए, हाँ ओके, आइए। तो आपका जो ब्याज है ये साधारण ब्याज है, और साधारण ब्याज की जो परिभाषा होती है वो यही होती है, प्रिंसिपल इंटू रेट इंटू दर इंटू समय, दर इंटू समय बटे सौ। चलिए, अब यहां हम ये कहते हैं कि सर अगर मैं साधारण ब्याज को लिखता हूं तो साधारण ब्याज जो simple interest होता है वो हर साल, साधारण ब्याज जो होगा वो हर साल इक्वल होता है, हमेशा बराबर होता है। मतलब एक साल का साधारण ब्याज अगर बीस रुपया है तो दो साल का साधारण ब्याज चालीस रुपया होगा।
हाँ, तीन साल का साधारण ब्याज साठ रुपया होगा, ये कंफर्म है, ठीक है। चलिएगा, आइए आगे हम बात करेंगे कि साधारण ब्याज, साधारण ब्याज हर साल इक्वल होता है। अब साधारण ब्याज को कहते क्या है, आइए सिखाते हैं हम आपको साधारण ब्याज को क्या कहते हैं। साधारण ब्याज आपके इस प्रिंसिपल पर एक दर से एक पर्टिकुलर टाइम के लिए लगने वाला ब्याज होता है, यानी कि इसको हम आर टी अपॉन हंड्रेड भी कह सकते हैं। यानी कि कभी भी अगर हम साधारण ब्याज निकालेंगे तो साधारण ब्याज का डायरेक्ट परिभाषा आप कह सकते हो कि रेट इनटू टाइम का परसेंटेज, रेट इनटू टाइम का परसेंटेज होता है। ठीक है सर, एग्जाम्पल लेकर बताओ गुरुजी आप ऐसे ऐसे कर रहे हो। मैंने कहा भाई देखो ऐसी बात है कि प्रिंसिपल मैंने मान लिया बीस हजार, देख लो सामने देखना सब, मैंने बोल दिया कि आपकी जो दर है वो है दस परसेंट, मैंने बोल दिया जो आपका समय है वो है तीन वर्ष, तो आप मुझे है ना साधारण ब्याज निकाल कर बताओ, तो आप पांच सेकंड नहीं लगाओगे, लेकिन मैं पांच सेकंड को भी और ज्यादा <clears throat> एक सेकंड में करना चाहता हूं, तो मैं क्या करूंगा बीस हजार का डायरेक्टली तीस परसेंट निकाल दूंगा। तो बीस हजार का आर इंटू टी परसेंटेज, तो बीस हजार का डायरेक्टली अगर आप तीस परसेंट निकाल दोगे तो यहां पर आपका जो जवाब आ जाएगा वो छह हजार रुपये आ जाएगा, और छह हजार आपका क्या होगा, साधारण ब्याज होगा। <clears throat> अब छह हजार जो साधारण ब्याज है ये कितने वर्षों का है? हाँ, कितने वर्षों का साधारण ब्याज है? छह हजार ये तीन वर्षों का साधारण ब्याज है। छह हजार ये कितने वर्षों का साधारण ब्याज है? तीन वर्षों का। एक साल का कितना होगा? दो, दो हजार रुपया, क्योंकि हर साल साधारण ब्याज बराबर रहता है, हर साल साधारण ब्याज बराबर रहता है। तो तीन वर्षों का छह हजार है तो एक वर्ष का दो हजार फिक्स होता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है, अच्छी बात है। अच्छा रेट क्या है? रेट हमने गुणा कर दी इसमें तो अपना ये मामला सेट हो गया। सर अगर हम अकेले रेट को परिभाषित करने की बात करें कि कभी पूछा जाए कि दर कैसे निकालोगे, किसी को पता है क्या दर कैसे निकालते हैं भाई? कोई जानता है आप में से कोई भी? दर कैसे निकालोगे? तो दर हमेशा याद रखना इंटरेस्ट, किसका इंटरेस्ट? एक साल का, हमेशा एक साल का ब्याज, एक साल का ब्याज किस पर? एक साल का ब्याज किस पर? एक साल का ब्याज प्रिंसिपल पर, मूलधन पर। एक साल का ब्याज मूलधन पर निकालना गुणा सौ। दर की एक्चुअल परिभाषा यही है। दर, दर मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट। सर ये केवल साधारण ब्याज के लिए होती है क्या रेट?
जनरली ये सब में काम आती है, या मतलब कंपाउंड इंटरेस्ट की बात करोगे तो भी दर की परिभाषा यही होगी कि एक साल का ब्याज किस पर, मूलधन पर। अच्छा, मूलधन क्या होता है? मूलधन वो होता है, मूलधन वो होता है जिसके ऊपर आपने पैसा उधार लिया है। किस पर? मूलधन पर। वो अमाउंट जिस पर आपने पैसा उधार लिया है, किसी से आपने पैसा उधार ले लिया, भाई दे दो पैसा, है ना, ठीक है। चलिए, ये दर की परिभाषा हो गई। अब आते हैं अपन टाइम पर, क्योंकि तीनों चीजें पता भी तो होनी चाहिए ना अपन को। टाइम पर, टाइम होता है आपका समय। अब समय क्या होता है? जनरली हम वर्षों में लेते हैं समय। किसमें लेते हैं? ईयर में, एनम में, ईयर्स में हमें लेना होता है। अगर भाई दे दिया जाए मान लो एक साल तो कोई दिक्कत नहीं है, दो साल तो कोई दिक्कत नहीं है, तीन साल कोई दिक्कत नहीं है। अगर दे दिया जाए सर एक सही एक बटे चार साल तो क्या लिखोगे? दो सही तीन बटे पांच साल, ये भी तो लिखा जा सकता है। पांच सही तीन बटे आठ साल, तो ऐसे भी टाइम आ जाते हैं। तो यहां साधारण ब्याज में कोई दिक्कत नहीं है ऐसी, क्योंकि सिंपल इनको फ्रैक्शन में बदलो और सॉल्व करके लिख दो। जैसे कि ये निकल के आया पांच एकम चार एकम चार, पांच बटे चार, दस दो तेरह बटे पांच साल, है ना। ये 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 आपका टाइम ही तो है। हाँ, और आठ पंजे चालीस, तैंतालीस बटे आठ साल, चलो ये आपका टाइम हो गया, है ना। अब आपसे बात की जा रही है, ये टाइम हो गया मान लो आपका। फिर उसके बाद अगर मान लो टाइम हो गया, हम्म, इसके बाद अगर ऐसा पेपर में आ जाए कि सर दो साल अगर तीन महीने लिखा हुआ हो तो दो साल तीन महीने या चार साल चार महीने, ये भी लिखा हुआ आ जाता है कभी कभार क्वेश्चन में, तो इसको आप साल में बदल के बताओ। बदलो भाई, सीखना तो पड़ेगा, तभी तो पेपर में क्वेश्चन बनेंगे। छोटी छोटी चीजों को भी नहीं छोड़ के चलना है ना, छोटी छोटी चीजों को भी कवर करते हुए चलोगे तो I think आप आप निकल जाओगे आगे, आप सफल हो जाओगे, आप कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो जल्दी से बताइए, <clears throat> दो साल तीन महीने, तीन महीने यानी कि तीन बटे बारह, यानी कि दो साल एक सही, दो सही एक बटे चार, यानी कि चार दूनी आठ और नौ बटे चार। चार साल चार महीने, चार महीने मतलब चार बटे बारह, चार सही एक बटे तीन, चार तिया बारह और एक तेरह बटे तीन। ये आपका समय है, ये साल है भाई।
इतने साल इतने साल। सर ये जरूरी होती है क्या जानना हमें? बिल्कुल जरूरी है, वरना कर ही नहीं पाओगे ना बेटा। हाँ कोई दिक, मतलब दिक्कत हो जाएगी, फिर आप कन्वर्जन ही नहीं कर पाओगे। सर हो गया, ये ऐसे आ जाता है बस हो जाता है क्या? नहीं, और भी टिपिकल आ जाता है कई बार। कई बार ऐसा आ जाता है एक साल तिहत्तर दिन आ जाता है भाई, एक साल तिहत्तर दिन। अब इसको साल में बदलो, बदलना पड़ेगा। अभी कल को पूछ ले आपसे कि भाई मेरे को बताओ दो साल दो सौ उन्नीस दिन, तो आप लोगों को तकलीफ तो होनी होनी है। क्यों? क्योंकि आप लोगों को दिन को साल में बदलना पड़ेगा। अभी देखते हैं कौन बदल के दिखाता है। चलिए आइए। कई बच्चे मेरे से पूछते हैं, हालांकि मैं उसके ऊपर सेशन भी बताऊंगा, और हाँ इस संडे को मैं आप लोगों के लिए स्पेशल सेशन भी लेकर आ रहा हूं। हाँ, इस संडे को मैं आप लोगों के लिए स्पेशल सेशन लेकर आ रहा हूं, जिसमें हम, और मुझे बताना, मैंने आपसे कहा भी था, इस संडे को शाम को छह बजे हम सेशन करेंगे। उस सेशन में हम करने वाले हैं कि दो हज़ार अठारह से लेकर दो हज़ार बाईस तक जो पेपर हुए हैं, चाहे वो एनटीपीसी हुआ हो, चाहे वो ग्रुप डी हुआ हो, चाहे वो एएलपी हुआ हो, चाहे टेक्नीशियन, चाहे वो आरआरबी जेई, कोई भी पेपर हुआ हो, उन सभी पेपरों के जो जो कठिन क्वेश्चन थे, कठिन मतलब ऐसे नहीं कि चार चार लाइन के पांच पांच लाइन के भी एक दो क्वेश्चन है, लेकिन जो सारे अच्छे क्वेश्चंस थे मैं उनका एक कंपाइलेशन लेकर आ रहा हूं संडे को। मतलब वो क्वेश्चन जिन्होंने बच्चे को परेशान किया था ना, वो क्वेश्चन मैं आपको करवाने वाला हूं इस संडे को। तो इस संडे को एक बड़ा और गजब का सेशन होने वाला है। आप सभी लोगों को आना है उस सेशन में, किसी को नहीं छोड़ना है, पहली बात तो, ठीक है ना। प्लान ओके है। वो मतलब जितने भी क्वेश्चन आए हैं ना, जितने भी अच्छे अच्छे, जैसे कि कौन कौन से मैं आपको एग्जांपल देके याद दिलाने की कोशिश करता हूं अगर आपके दिमाग में है तो। एक वो आया था टाइम एंड वर्क का नेगेटिव एफिशिएंसी वाला, एक मीडियन का अजीब सा क्वेश्चन पूछ लिया गया था, और एक रैशनलाइजेशन फैक्टर पूछ लिया गया था। तो ये वो वाले क्वेश्चन जो आपको कर ही नहीं पाया पेपर में, वो क्वेश्चन सारे मैं अभी करवाऊंगा, क्योंकि वो वो पेपर में दोबारा रिपीट हो सकते हैं। ठीक है भैया, ओके। चलिए अब ये क्वेश्चन देखते हैं। सर ये क्या करना चाह रहे हो आप? एक साल, एक साल तिहत्तर दिन, तिहत्तर दिन को मैंने तीन सौ पैंसठ से भाग कर दिया, एक साल एक सही एक बटे पांच, यानी कि ये छह बटे पांच साल मैंने बना दिया।
दो साल दो सौ उन्नीस दिन, दो साल दो सौ उन्नीस दिन को मैंने तीन सौ पैंसठ से डिवाइड कर दिया तो ये दो आ, ये तिहत्तर से चला जाएगा तीन बार और तीन बटे पांच, तो दस तेरह बटे पांच, तेरह बटे पांच। सर ये आप क्यों सिखा रहे हो हमें? बेटा कन्वर्जन आना चाहिए, 365 का डिवाइड करना आना चाहिए, है ना। हाँ ठीक है ना, 365 का कन्वर्जन करना आना चाहिए, तब जाके आपकी बात बनेगी, तब जाके आप काम कर पाओगे, अदरवाइज नहीं हो पाएगा काम आपसे। ठीक है भैया, तो आप क्या टाइम कन्वर्जन सीख चुके हैं? टाइम कन्वर्जन सीख चुके हैं। चलिए अब मैं आगे लेकर चलता हूं। कभी कभी क्या होता है, बुरी परसेंटेज आ जाती है, कभी कभी बुरी बुरी परसेंटेज की दर आ जाती है, बुरी परसेंटेज की दर, बुरी परसेंटेज की दर यानी कि 2.5% की दर हो गई, 3.75% की दर हो गई, है ना, 6.25% की दर हो गई, है ना, 7.25% की दर हो गई। आप इनको अगर क्वेश्चन में देखते हो तो इनको कैसे आप लिखोगे, क्योंकि आप गुणा तो नहीं कर सकते, ये तो मेरे को कंफर्म पता है, आप तो गुणा नहीं कर पाओगे आप। अब आप ऐसी परसेंटेज की रेट्स अगर आपके पेपर में आ जाती हैं, जो कि आएंगी साधारण ब्याज में ये आती हैं, तो कैसे करोगे बताओ भाई। चलिए देखिए, तो ढाई परसेंट का मतलब हो गया सर एक बटे चालीस। तीन पॉइंट पचहत्तर को कैसे लिखेंगे, तीन सही तीन बटे चार परसेंटेज, तो चार तिया बारह और पंद्रह बटे चार सौ, पांच तिया पंद्रह और पांच अट्ठे चालीस, तीन बटे अस्सी। आई बात समझ में? छह पॉइंट पच्चीस को हम एक बटे सोलह लिख सकते हैं, सात पॉइंट पच्चीस को सात सही एक बटे चार परसेंटेज, सात चौके अट्ठाईस, उनतीस बटे चार सौ। सर ये आपने कभी बताया क्या? भाई मैंने परसेंटेज में ये सब बता रखा है, आपको आना चाहिए। अब यही तो होता है, इसलिए तो परसेंटेज पहले पढ़ाया जाता है, बाद में थोड़ी बढ़ाते हैं परसेंटेज को। परसेंटेज पहले इसलिए बढ़ाया जाता है कि आपको ये सब आए, आप ये जाने। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा भाई? एक बार लाइक शेयर में तो बताओ यार, आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा, ये तो आप ही बताओगे, हम थोड़ी बताएंगे इस बात को कि आपको अच्छा लग रहा है नहीं लग रहा। तो फटाफट से बताइए कैसा लग रहा है, चीजें क्लियर हो रही हैं कि किस तरह से चलती हैं। चलिए <clears throat> अब आते हैं आगे कि सर जी अगर मैं मान लो अमाउंट निकालना चाहूं तो अमाउंट मतलब होता है मिश्रधन। मिश्रधन क्या, कौन सा धन होता है? मिश्रधन वो धन होता है मेरे प्यारे विद्यार्थियों जो कि प्रिंसिपल और उस प्रिंसिपल पर, प्रिंसिपल और उस प्रिंसिपल पर एक पर्टिकुलर दर से पर्टिकुलर समय में लगने वाला ब्याज जो होता है।
तो ये आपका मूलधन होगा और ये आपका ब्याज होगा। अच्छी बात मेरे को इसमें बहुत अच्छी लगती है कि अमाउंट जो होता है, भाई कॉमन सेंस लगाते हैं, जैसे मान लो किसी को आपने पैसा उधार दे दिया, लेकिन जब आप उससे पैसा लोगे तो ये थोड़ी ना है कि ला भाई उधारी जो पैसा दिया था वो वापस कर दे। हाँ, ऐसा नहीं होता है। उधारी जो पैसा दिया ला वापस कर दे, ऐसा कभी नहीं होगा। हमेशा याद रखना कि जब कभी भी आप किसी से पैसा ले रहे हो तो आपको वो अमाउंट के बेसिस पे लेना है। किसके बेसिस पे लेना है मेरे प्यारे विद्यार्थियों? अमाउंट के बेसिस पे। भाई देख ऐसी बात है, मेरे को मिश्रधन दे दे, मिश्रधन दे दे, जो कि मिश्रधन क्या होता है कि जो मूलधन जो मैंने तेरे को उधार दिया था और उसमें जो ब्याज मैं लगाऊंगा। अच्छा, जो ब्याज ब्याज लेने वाला सिस्टम है ये कौन डिसाइड करता है? कौन डिसाइड करता है ये ब्याज? मतलब उधार लेने वाला डिसाइड करता है या उधार देने वाला डिसाइड करता है ब्याज, कि किस दर पर तेरे को ब्याज दूंगा मैं? बताओ कौन डिसाइड करता है? नसीम बिल्कुल ले सकते हैं, मेरा फाउंडेशन बैच सभी के लिए है, सभी के लिए, क्योंकि ऐसी क्वालिटी पूरे इंडिया में आपको कोई नहीं देगा जितनी मैं दे रहा हूं। मुझे ही पता है कि मैं कितनी सुनता हूं दिन भर में, क्योंकि बहुत कम बच्चे हैं जो अच्छा पढ़ना चाहते हैं। हाँ एग्जैक्टली, देने वाला जो होता है ना ब्याज, जैसे कि मान लो आप लोगों ने मेरे को ब्याज दिया पैसा, तो आप लोग डिसाइड करोगे कि भैया इस रेट पर ब्याज दूंगा, ले तो ले नहीं तो लंबा पड़। हाँ, देने वाला तो एक बार, मतलब लेने वाला तो एक बार मांगता है कि दे दो यार, और देने वाला बार बार मांगता है दे दे भाई यार <laughs> ब्याज छोड़ के दे दे। हाँ, बड़ी हालत खराब हो बड़ी हालत खराब हो जाती है आजकल, उधारी देने से बचे, ठीक है। चलिए, तो अमाउंट, अमाउंट की बात ये है ना, अमाउंट ये है और अमाउंट बराबर मूलधन और मूलधन पर लगने वाला ब्याज, ये कहानी है, ठीक है। अब देखो दो कंडीशन होती है बेटा, दो कंडीशन कैसी होती है, कई बार एक अमाउंट ये आ गया और उसका प्रिंसिपल तो सेम है और उस प्रिंसिपल पर लगने वाला आ, समय और दर अलग है। दूसरा अमाउंट ये आ गया, प्रिंसिपल सेम है और उस प्रिंसिपल पर समय और दर और समय अलग है। तो बेसिकली इस तरह की कंडीशन में बहुत सिंपल गणित निकल कर आती है कि जितने भी साल का ब्याज अगर आपका होगा वो यहां से डायरेक्टली निकल कर आ जाएगा अमाउंट के डिफरेंस से, क्योंकि जैसे ही आप अमाउंट का डिफरेंस करेंगे तो प्रिंसिपल यहां से कट जाता है और ये केवल और केवल ब्याज का डिफरेंस आ जाता है। किसका डिफरेंस आ जाता है दोस्तों? केवल ये ब्याज का डिफरेंस आ जाता है, ब्याज का डिफरेंस।
केवल। अमाउंट का डिफरेंस ब्याज का डिफरेंस के बराबर हो जाता है। ठीक है, चलिए, हाँ ओके, तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं। अब खत्म नहीं हुआ है अभी, अभी आगे और है। कभी कभार मान लीजिए कि कोई आपका जो धन है, कोई धन एन गुना हो जाए, तब अभी एन गुना वाला कंसेप्ट क्यों पढ़ा रहे हो सर? भाई अभी जीडी का पेपर लगा है लेटेस्ट, हर पेपर में आया हुआ है क्वेश्चन, और एएलपी में भी आया हुआ है। तो ये एन गुना वाला हो जाए ना, तो कभी कोई धन अगर एन गुना हो जाए तो कंसेप्ट बड़ा पॉपुलर है। धन एन गुना हो गया मान लो, तो एन गुना होने का मतलब आपका जो अमाउंट है वो आपका एन पी हो गया, और अमाउंट बराबर यानी कि मिश्रधन बराबर मूलधन, और मूलधन पर लगने वाला ब्याज। मेरे प्यारे विद्यार्थियों देखो, धन एन गुना हो गया और पी आर टी बटे सौ, तो यहां से अगर मैं कॉमन ले लेता हूं तो एन माइनस का वन इंटू पी बराबर पी आर टी बटे सौ। पी से आपने पी काट दिया तो कंडीशन क्या निकल कर आ गई, एन माइनस वन बराबर हो जाता है आर टी बटे सौ। अब मेरा आपसे एक प्रश्न फिर से आएगा आपके सामने, और सब लोग अपने है ना दिमाग को यहीं रखें सामने ही। मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर कोई धन कितने भी गुना हो रहा है या एन गुना हो रहा है, तो क्या कभी भी वो प्रिंसिपल पे डिपेंडेंसी रखेगा क्या, या क्या कभी भी वो प्रिंसिपल पे निर्भरता रखेगा क्या? बताइए। अगर आपने कोई धन को एन गुना कर दिया तो क्या कभी भी वह मूलधन पर अपनी डिपेंडेंसी रखेगा क्या? मूलधन पर कोई डिपेंडेंसी नहीं रखेगा महाराज, कोई दिक्कत ही नहीं है। अच्छी बात है तो दिखाओ मेरे को क्या हो रहा है। एग्जाम्पल लेता हूं कि यदि यदि कोई धन यदि कोई धन पांच वर्षों में, यदि कोई धन पांच वर्ष में चार गुना हो जाता है, यदि कोई धन पांच वर्षों में चार गुना हो जाता है, उसकी दर बताइए क्या होगी, बताइए।
कोई धन पांच वर्षों में चार गुना हो जाता है, तो चार गुना होने का मतलब n minus one upon time into सौ। मैंने कुछ नहीं करा, मैंने तो ये क्वेश्चन को दिमाग में रखा बस। मुझे रेट निकालनी है तो सौ से गुणा होगा, टी का डिवाइड होगा। एन का मतलब चार गुना हो रहा है, यानी कि तीन बटे पांच गुणा सौ, सिक्सटी परसेंट। अब इसी क्वेश्चन में एक क्वेश्चन और पूछता हूं मैं आपसे, यदि कोई धन बीस परसेंट की दर से पांच गुना होता है तो कितने टाइम में होगा? अब यहां टाइम पूछ लेगा आपसे। यही तो क्वेश्चन का खेल है कि 20 परसेंट की दर से अगर पांच गुना हो गया, अब टाइम बता दो, लो बताओ टाइम। <clears throat> बहुत बढ़िया, क्या होगा? पांच गुना हो जाता है, एन माइनस का वन, अब यहां बीस को इज्जत से रख दो और गुणा सौ है तो है, सर जी बीस साल में होगा। बात समझ में आती है क्या आपको? बातें बात समझ में आ रही है एक एक करके? एक बार थम्स अप हो जाएगा क्या? हो तो जाएगा यार। एक बार जोरदार तरीके से सभी विद्यार्थी, सभी छात्र थम्स अप कर दीजिए कि ऐसा बीस साल में हो रहा है, ऐसा जो हो रहा है वो बीस साल में हो रहा है। आपके सामने स्पष्ट है ये बात, कोई दो राय नहीं है इसमें। उम्मीद करता हूं क्लियरिटी मिल गई होगी आपको, समझ में भी आ रहा होगा आप लोगों को, चीजें क्लियर हैं। चलिए आइए अब अगला क्वेश्चन देता हूं, देखो और मजा आएगा आपको। यदि कोई धन, मतलब यदि कोई धन बीस परसेंट की दर से पांच साल में कितने गुना हो जाएगा? अब बात समझ में आ रही है क्या? अब तो आ जाएगी यार बात। अब कोई धन बीस परसेंट की दर से पांच साल में कितने गुना हो जाएगा, मतलब आप सर सीएचएसएल का सेशन कब लाओगे? शुभम जल्दी ही लॉन्च करने वाले हैं एसएससी के लिए, शाम को मैं क्लास लूंगा, आठ बजे मेरा टाइम रहेगा, ये भी बता देता हूं लो आपको, है ना। हाँ लेकिन जल्दी आएगा अभी।
कोई धन 20 परसेंट की दर से पाँच वर्षों में सर, पाँच वर्षों में कितने गुना हो जाएगा? देखो एन माइनस वन बराबर आर टी अपॉन हंड्रेड, तो सर एन माइनस वन बीस पंजे सौ बटे सौ यानी कि एक, एन बराबर दो, दुगना हो जाएगा धन, सिंपल है। तो अब आपको क्या कंडीशन समझ में आ गई क्या कि इस तरह की कंडीशन चलती है। बट एक चीज और आपको परेशान करेगी, एक चीज और सर, कंपैरिजन वाले क्वेश्चन भी तो कई आते हैं। हाँ, ये कंपैरिजन वाले क्वेश्चन भी कई बार आ जाते हैं, कंपैरिजन बेस्ड। जैसे कि एग्जांपल लेता हूं, आ, पाँच वर्षों में कोई धन नौ गुना हो गया तो कितने वर्षों में वो धन बारह गुना होगा? बताइए, कितने वर्षों में वो धन बारह गुना होगा, बताइए। पाँच वर्षों में नौ गुना हो जाता है तो पाँच साल में नौ गुना हो रहा है एन माइनस वन, ये तो एन माइनस वन यानी कि आठ और एन माइनस वन यानी कि ग्यारह, तो ये बराबर हो गया पचपन बटे आठ। तो कितने वर्षों में हो जाएगा? पचपन बटे आठ वर्षों में। गलतियाँ होती हैं, होने दीजिए ना, सीखने तो आए हो आप, हाँ कोई और थोड़ी सिखाएगा। चलिए क्लियर है भाई, यहाँ तक समझ में आ रहा है? एक क्वेश्चन और देता हूं आप लोगों को, आप ट्राई करना, चलो खुद, है ना, खुद ट्राई करना। आ, छह वर्षों में आ, छह वर्षों में कोई धन अपना सात गुना हो गया भाई, ठीक है, सात गुना हो गया, तो तेरह वर्षों में कितने गुना हो जाएगा? ढंग से करना, गलती मत कर देना। सर मैंने आपका बैच लिया, बेस्ट पढ़ाते हैं, thank you पवन। और कोशिश यही है कि और भी अच्छा करें, हाँ लेकिन अच्छा पढ़ाने के लिए टाइम दिया करो मेरे को, आप टाइम नहीं देते हो। हर किसी को लगता है कि सर तीन दिन में खत्म कर दो, पांच दिन में खत्म कर दो, नहीं होता बेटा ऐसे, बहुत मेहनत लगती है कंटेंट देने में भी। अब हम इच्छा, हम इच्छा रखते हैं अच्छा देने का, ठीक है।
चलो करो। जो बच्चा हमारे कोर्सेज से जुड़ना चाहता है वो अभी ऑफर चल रहा है आज और कल में, तो आप ले लेना बेटा, है ना। N minus one, N minus one यानी कि सिक्स एंड ये एक्स मैंने मान लिया, बट आप इसको एक्स ना मानकर एक्स माइनस वन मानिए, क्योंकि अगर आप एक्स निकालना चाहते हैं तो आप एक्स माइनस वन मान के चलिए, यानी कि एक्स बराबर आपका फोर्टीन टाइम्स हो जाएगा, यानी कि आपका जो धन है वो फोर्टीन टाइम्स हो जाएगा। ठीक है, कितना हो जाएगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, वो आपका जो धन है वो फोर्टीन टाइम्स हो जाएगा। ओके ग्रेट, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। चलिए ठीक है, ओके। अब आते हैं, दो दो हाथ करेंगे, उससे पहले अगला कॉन्सेप्ट आपको समझा देते हैं। जब स्कीम, स्कीम्स में simple interest इक्वल हो, ये भी कंडीशन आती है। जैसे कि बोला जा रहा है कि ये ए है, ये बी है, इसने क्या किया, एक स्कीम में पैसा डाला, principal of A, rate of A, time of A, principal of B, rate of B, time of B. दो लोगों ने अपना अपना पैसा डाला, इस दर पर डाला, इतने समय के लिए डाला, इस दर पर डाला, इतने समय के लिए डाला। बोला क्या जा रहा है कि इनका जो साधारण ब्याज है, इनका जो साधारण ब्याज ऑफ ए और साधारण ब्याज ऑफ बी, ये दोनों बराबर है, दोनों के साधारण ब्याज आपस में बराबर है। तो आप मुझे बताइए इनके मूलधन का अनुपात क्या होगा? बोलो भाई। साधारण ब्याज के ऊपर बात हो रही है तो कंफ्यूज मत होना। इनके मूलधन का अनुपात क्या होगा? हाँ, उनके मूलधन का अनुपात क्या होगा? तो उनके मूलधन का <clears throat> अनुपात क्या होगा भाई? देखिए, तो हम ये जानते हैं सर, इनके अगर मूलधन का अनुपात निकालना चाहते हो तो साधारण ब्याज को बराबर करो, P A R A T A बटे सौ बराबर P B R B T B बटे सौ।
नियम अनुसार काम करना है हमें, तो 100 से 100 कट जाएगा। पीए और पीबी का जो अनुपात आ रहा है वो आरबी टीबी और आर ए टी ए के बराबर होगा। पीबी टीबी, आरबी टीबी और आर ए टी ए के बराबर होगा। सर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल लेते हैं। एक व्यक्ति ए है, उसने कुछ पैसा इन्वेस्ट किया, जो रेट है उसकी रेट 10% है और समय उसका 3 साल है। और बी में पैसा इन्वेस्ट किया, रेट उसकी 20% है और समय उसका 1 साल 3 महीने है। तो ए और बी का simple interest इक्वल है, साधारण ब्याज इक्वल है, तो दोनों के प्रिंसिपल का अनुपात क्या होगा, बस ये पूछा जा रहा है, जो नॉर्मल लॉजिक है, बताइए। <clears throat> सर 2 ईयर में एक्स होता, 3 ईयर में वाई होता। हाँ हाँ वो करवा दिया बेटा रोशन, वो उसमें करवा दिया वो है ना अमाउंट वाले केस में, सब होगा, टेंशन काहे लेते हैं भाई। चलिए, प्रिंसिपल ऑफ ए, दर आपकी 10% है, समय 3 वर्ष है। प्रिंसिपल ऑफ बी, दर आपकी 20% है, समय आपका देखिए ढंग से एक साल तीन, एक साल तीन महीने को हमने बदला, आ, एक सही एक बटे चार यानी कि पाँच बटे चार। देखिए दो जीरो से दो जीरो काट दिया, 10 से काट दिया ये, ठीक है। और प्रिंसिपल ऑफ ए और प्रिंसिपल ऑफ बी का जो रेशो आ रहा है वो पाँच बटे बारह आ रहा है, पाँच बटे बारह। पी ए और पी बी का जो रेशो है पाँच बटे बारह जिनका भी आ रहा है बता दो। अच्छा कोई दिक्कत तो नहीं है? आहा, पाँच बटे बारह नहीं आएगा, पाँच बटे छः आएगा। हम्म, पाँच बटे छः आएगा भाई, माई मिस्टेक, I apologise. चलिए यहां तक कैसा लगा भाई? ठीक है, समझ में आ रहा है भाई पूरा का पूरा? ठीक है। अब एक चीज आती है जो मेन है, हाँ, क्या मेन चीज है सर? कि अगर मैं बोल देता हूं कि आपका जो ब्याज है, मैंने बोल दिया ब्याज आपका 20% आ रहा है, तो ये 20% किसका, 20% किसका है ये, ये बता दो बस। मैंने लिख दिया कि ब्याज मेरा 20% आ रहा है, तो 20% किसका होता है? 20% बोलो। मैंने बोला ब्याज मेरा 20% आ रहा है बॉस, 20% किसका, किसका भाई?
तो आप ये बोलोगे सर 20 परसेंट प्रिंसिपल का, किसका? प्रिंसिपल का। अच्छा अमाउंट क्या हो जाएगा फिर? तो हमेशा याद रखना 120। तो कभी भी अगर अच्छी परसेंटेज होगी, अच्छी परसेंटेज है तो ब्याज में 100 परसेंट जोड़कर मिश्रधन या अमाउंट, मिश्रधन या अमाउंट बन जाता है। मतलब डायरेक्टली आप 100 परसेंट जोड़ दीजिए। जैसे मैं कहता हूं कि यार ब्याज 40 परसेंट ब्याज है मेरा, तो 140 परसेंट अमाउंट होगा। हाँ, 100 जोड़ दो खटाक से, यानी कि 100 आपका प्रिंसिपल मान रहे हो आप, 100 परसेंट आपका प्रिंसिपल होता है, कुछ भी है ना। आ, साथ के साथ में कोई आपसे पूछे कि सर पैंतालीस परसेंट ब्याज है तो 145 परसेंट अमाउंट होगा। ये नियम है, रूल्स बता रहा हूं। तो सर मान लो अगर अच्छी परसेंटेज ना होकर बुरी परसेंटेज हो तब, बुरी परसेंटेज है जैसे कि एग्जाम्पल, बुरी परसेंटेज है जैसे कि एग्जाम्पल आपका जो ब्याज है, मैंने माना ब्याज आपका साढ़े बारह परसेंट ब्याज है, तो साढ़े बारह परसेंट को ही आप फ्रैक्शन में बदल दो एक बटे आठ, यानी कि अगर आठ आपका प्रिंसिपल है तो आपका जो एक ब्याज है तो नौ आपका अमाउंट हो जाएगा। तो यहां अनुपात में काम करते हैं हम लोग कि एक जोड़ देते हैं, यहां हम अनुपात में काम करते हैं। जैसे कि अगर मान लो आठ प्रिंसिपल नहीं मानते, आप मानते कि एक बटे आठ ब्याज है, तो अमाउंट कितना होता बेटा, एक सही एक बटे आठ, तो अमाउंट आपका अपने आप नौ बटे आठ हो जाता ना। तो ये नौ बटे आठ ही एक तरीके से देखा जाए तो, तो इसमें एक जोड़ते हैं। ओके, समझ में आ गई बात बुरी परसेंटेज के अंदर। अब सर इस पे क्वेश्चन कैसा बनेगा पेपर में बता देता हूं, आ जाओ। जब मिश्रधन बराबर हो, जब मिश्रधन बराबर हो तो स्कीम ए में आपकी जो दर है मान लीजिए बीस परसेंट है, आपका जो समय है मान लीजिए तीन साल है। स्कीम बी में आपका जो दर है वो दस परसेंट है और आपका जो समय है वो दो साल है। और बोला गया है स्कीम ए और स्कीम बी का जो मिश्रधन है वो बराबर है, यानी कि आपके जो दोनों से अमाउंट निकल कर आ रहा है, amount will be equal, amount आपका इक्वल होगा। तो what about the ratio between principal A और प्रिंसिपल बी, पी ए और पी बी निकालिए, दोनों प्रिंसिपल्स का अनुपात निकालिए। सर आरपीएफ के लिए मैथ कब से स्टार्ट होगा? सुशांत, मैथ सबके लिए पहली बात तो सेम रहता है, आरपीएफ के लिए अलग नहीं रहता, फलाने के लिए अलग नहीं रहता, पहली चीज। तो आप आरपीएफ के लिए कवर कर सकते हो, अगर बेसिक कवर करने तो भी मेरा एक कॉमन बैच है, फाउंडेशन बैच, तो सब चीजें कॉमन है।
बस मैं आपको ये रियलाइज कराना चाहता हूं कि बस मन लगाकर पढ़ने की इच्छा जागृत कर लो, सिलेक्शन हो जाएगा भाई। और ये बता रहा हूं सही सोर्स से सिलेक्शन होगा। जो इधर उधर भटक रहे हैं ना, मैं उन सबको वहीं दिखा दूंगा आपको कुछ दिन बाद कि सर मैं है ना गलती से वहां पढ़ ला पढ़ लिया था और मेरा समय भी वेस्ट हो गया और मेरा पैसा भी वेस्ट हो गया। मैं ऐसे बच्चों के कमेंट आपको यहां दिखा दूंगा। क्यों? क्योंकि भाई मैं मेहनत कर रहा हूं, मेरी टीम मेहनत कर रही है पूरी, तो वो आपको रिजल्ट तो मिलेगा, ये ध्यान रखना बस आप। तो उस चीज के लिए ही हम मेहनत करते हैं बस, कि हम ये प्रूव कर सकें कि यार काम काम की तरह से होता है। आ जाओ, अब देखो प्रिंसिपल ऑफ ए, मुझे अमाउंट चाहिए तो 60 परसेंट अगर आपका ब्याज है तो आपका मिश्रधन होगा 160 परसेंट। यही मैं समझा रहा हूं आपको। 20 परसेंट है तो 120 परसेंट। ये क्या हुआ? ये 100 जोड़ दिया। 100 क्यों जोड़ा? 100 जोड़ने के पीछे कारण यही है कि आपको अमाउंट बनाना है। आपको क्या बनाना है मेरे प्यारे विद्यार्थियों? आपको अमाउंट बनाना है। आपको क्या बनाना है मेरे प्यारे विद्यार्थियों? आपको अमाउंट बनाना है। आपको क्या बनाना है? आपको अमाउंट बनाना है, मिश्रधन बराबर करने हैं। <coughs> तो आपका जो अनुपात हो जाएगा वो कितना हो जाएगा? पीए और पीबी का तीन बटे चार, चार तिया बारह, चार चौके सोलह, तीन बटे चार। ठीक है, हाँ। और मैं आपको पहले बता चुका हूं, संडे को मैं आपके लिए बहुत जोरदार काम करने वाला हूं। जितने भी अभी तक पेपर हुए हैं रेलवे के, उनमें जितने भी अच्छे क्वेश्चन आए हैं, कौन से क्वेश्चन जो तुमसे बने ही नहीं, हाँ तुमसे नहीं बने वो वाले, जिन्होंने बच्चों को परेशान किया, जिन्होंने टीचर्स को भी परेशान किया, वो वाले, वो सब मैं आपको छह बजे कराऊंगा संडे को। तैयार रहना आप लोग सब, ठीक है बेटा? हाँ, बड़ा मजा आएगा उन प्रश्नों में, ठीक है। जो बच्चा आरपीएफ का पेपर करना चाहता है वो रात को आठ बजे कराऊंगा आज, मेहनत में कसर नहीं छोड़ूंगा मैं, हाँ ये ध्यान रखना। चलो भाई क्लियर हुआ कंसेप्ट, अच्छी बात है सर। एक बुरी परसेंटेज भी करवा दो सर। देखिए मैंने बोला कि भाई मेरी रेट है सोलह सही दो बटे तीन परसेंटेज और समय है मेरा दो साल, ये है स्कीम ए। मेरी रेट है बारह सही एक बटे दो परसेंटेज और समय है मेरा तीन साल, ये है स्कीम मेरी बी। अब दोनों के अमाउंट सेम है, तो आप मुझे बताइए पीए और पीबी का रेशो क्या होगा, और मैंने जो सिखाया था उससे बताना भाई।
देखिए
क्लास नहीं कराता हो गया तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं।
यहां पर हम ये कह सकते हैं कि ये एक बटे छः है, यहां पर हम कह सकते हैं कि एक बटे आठ है, कह सकते हैं। ब्याज कितना हो जाएगा फिर, इसको इससे गुणा कर दो सर, दो गुणा एक बटे छः यानी कि एक बटे तीन, ठीक है। ब्याज है ये, ये हो जाएगा सर तीन बटे आठ, ब्याज है ये। तो मैं आपको क्या समझा रहा था कि प्रिंसिपल ऑफ ए, अब इस ब्याज में एक जोड़ दो बस, अरे वाह यार, यही तो समझा रहा हूँ, पी बी इसमें एक जोड़ दो बस, वाह यार, क्योंकि ब्याज में एक जोड़ना होता है बस यहाँ पर। तो ये पी ए बराबर हो गया कितना, चार बटे तीन, और पी, पी बी बराबर कितना हो गया भाई, ग्यारह बटे आठ। पी ए और पी बी बराबर कितना हो गया भाई, तैंतीस बटे बत्तीस, तैंतीस बटे बत्तीस। पी ए और पी बी का रेशियो आ गया तैंतीस बटे बत्तीस। क्लियर है भाई? ठीक है, क्लियर है, समझ में आ गई बात? चलिए मजा आ गया, स्टार्ट करें क्वेश्चन करना। कौन कौन तैयार है? हम्म, क्लियर है? चलिए आइए, पहला प्रश्न।
सोलह सौ रुपए की राशि छह साल की अवधि में पांच परसेंट की साधारण ब्याज की दर से अर्जित ब्याज कितना होगा? तो हम ये कह सकते हैं कि छह साल की पांच परसेंट की दर से कितना हो रहा है, तीस परसेंट। तो सोलह सौ का आपका जो तीस परसेंट है वह कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सर जी चार सौ अस्सी, चार सौ अस्सी। ब्याज ब्याज की बात कर रहा हूं, अमाउंट की बात नहीं कर रहा हूं। अमाउंट को अगर बोलता तो जुड़ जाता उसमें, ठीक है। अगला प्रश्न करके दिखाएंगे आप, आराम से करिए। बेटा मंथली पीडीएफ करंट अफेयर की डल चुकी है, एक प्रीवियस ईयर पेपर पीडीएफ नाम से फोल्डर है अविनाश एप्लीकेशन में, उसमें मिलेगी वो, है ना, देख लेना। पूरी फरवरी की पूरी जो पीडीएफ है ई बुक बनाकर अंजलि मैम ने डाल दी है। अब अंजलि मैम की जो क्लासेस कंटिन्यू होने वाली है वो पंद्रह से होने वाली है, क्योंकि उनकी शादी है तो थोड़ा उनको टाइम लग रहा है इसी वजह से। चार परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से बारह सौ पचास रुपए की धनराशि पर छह वर्षों का ब्याज बताइए। तो बारह सौ पचास रुपए की धनराशि पर चौबीस परसेंट निकालना है, तो बारह सौ पचास रुपए की धनराशि है, चौबीस परसेंट आपको निकालना है। अब चौबीस परसेंट कैसे निकालेंगे, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और पच्चीस चौके सौ और चार छह की चौबीस, तो तीन सौ आपका आंसर आ गया, थ्री हंड्रेड आपका आंसर आ चुका है, तीन सौ आपका राइट आंसर है। जोरदार तरीके से खींच दिया मीटर। भाई सभी विद्यार्थी लाइक शेयर करते रहिए। अगला प्रश्न आपके सामने है, ये लीजिएगा, क्या आपका आंसर आता है देखते हैं। क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना भाई। साथी ने एक बैंक में आठ सौ पच्चीस रुपए जमा किए, आठ परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज का वादा किया था। यदि साथी बैंक में पांच साल तक पैसा रखती है तो कितना ब्याज अर्जित हो जाएगा? तो चालीस परसेंट, तो 825 का 40 परसेंट यानी कि दो बटे पाँच, चालीस परसेंट यानी कि दो बटे पाँच, पाँच का भाग आप दे दोगे तो पाँच एकम पाँच बचे तीन, पाँच छह तीस, पचम पच्चीस, एक सौ पैंसठ गुणा दो, तीन सौ तीस रुपया का ब्याज आ रहा है। तो साथी को तीन सौ तीस रुपए का ब्याज मिला केवल, थ्री थर्टी, थ्री थर्टी। और दोस्तों जो बच्चे आज पढ़ रहे हो मान लो, तो अब ये चैप्टर पूरा कंप्लीट करना है। आप लोगों की सबसे बड़ी कमजोरी क्या है कि आप कोई चीज शुरू करते हो उसको खत्म नहीं करते हो। कौन-कौन इस बात से एग्री करता है? आप हर चीज की शुरुआत में तो आप साथ में रहते हो, बट आप बीच में चले जाते हो, और फिर जब एग्जाम आता है ना तब आप सोचते हो कि यार अब पंद्रह दिन बचे अब पढ़ लूंगा। तो फिर बेटा आप है ना अपना सिलेक्शन ना होने का पुलंदा बांध लेते हो। अगर मेरी इस बात से सुनकर दस बच्चों का भी माइंड चेंज होता है कि रेगुलरिटी आती है, तो भैया उनका सफल होना निश्चित है, ये ध्यान रखना। अगला प्रश्न आपके सामने ये लीजिए, और आ, कल तो टेक्नीशियन का नोटिफिकेशन भी आ जाएगा। अब जैसे मैं अभी तो ये आसान क्वेश्चन है, अब जैसे कल और टफ क्वेश्चन आएंगे, फिर इंस्टॉलमेंट के क्वेश्चन आएंगे, तब तक तुम रहोगे ही नहीं, तब तक तुम रवाना हो लोगे। तो जो चीज सीखने की होती है वो आप सीख नहीं पाते हो, फिर प्रॉब्लम ये आ जाती है आपके साथ में। चलिए इस क्वेश्चन को भी निपटाइए, फिर आपको होमवर्क दूंगा। चलिए बाईस सौ पचास रुपए की धनराशि तीन परसेंट की दर से दो साल में कितना ब्याज अर्जित कर देगा? तो बाईस सौ पचास रुपए की धनराशि तीन परसेंट की दर से यानी कि छह परसेंट निकाल लो बस, डायरेक्टली are गुणा टी। तो देखो जीरो से जीरो काटा, अब इसको दो दे दोगे तो कितना हो जाएगा, चार सौ पचास, चार सौ पचास इंटू तीन बटे दस, तो पैंतीस, एक सौ पैंतीस रुपया, वन थर्टी फाइव रुपीज। और लास्ट एंड फाइनल क्वेश्चन है, इसको आप बनाइए, फिर उसके बाद आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं, है ना, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। दस हजार पांच सौ रुपए की धनराशि को साढ़े बारह परसेंट की साधारण ब्याज की दर से इतने वर्षों के लिए साधारण ब्याज बताओ। तो दस हजार पांच सौ रुपए की राशि है और साढ़े बारह परसेंट यानी कि एक बटे आठ, समय कित-, हमेशा ऐसे लिख सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है। तो तीन बटे दो, तो साधारण ब्याज क्या होगा सर? तो भाई सॉल्व कर लो, तो ये हो गया सर तीन सौ पंद्रह डबल जीरो और सोलह का भाग दे रहा हूं मैं, तो मैंने देखा सर सोलह एकम सोलह, बस तो बचे पंद्रह, एक सौ पचपन, सोलह नमा एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस बचे कितने भैया ग्यारह, ग्यारह, एक सौ दस और सोलह छः छियानवे, तो one nine six eight point seven five आपका आंसर आ जाएगा, जो कि आपको ब्याज के तौर पर देना है बी ऑप्शन। लेकिन अभी रुकिए, अभी सब्र करिए आप लोग, आपको अभी होमवर्क भी मैं दिखाता हूं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता रहा हूं कि इस संडे को, इस संडे को मैं आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा हूं। देखिए आप, इस संडे को मैं आप लोगों के लिए जो भी पेपर हुए, ALP, technician, RPF, NTPC, group D, पिछले वर्षों के पूछे गए जितने भी प्रश्न हैं, गणित के बेहतरीन सवाल जिन्होंने सभी को किया था परेशान, वो सब मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊंगा, तो तैयार रहना। अब होमवर्क भी आप देखिए, आप छठवें क्वेश्चन से लेकर ये करने हैं कमेंट सेक्शन में, कल भी क्लास होगी, छठवां, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, ये सारे क्वेश्चन आपको होमवर्क में करने हैं बीस तक। सर कल आते ही कराओगे? बिल्कुल कराऊंगा, क्यों नहीं कराऊंगा भाई, मेरा काम है लगातार मेहनत करवाना, मेरा काम है आप लोगों के सिलेक्शन करवाना, मेरा काम है जो लोग, जो चीज आपके अंदर नहीं है वो करवाना। मैं रेशो के क्वेश्चन भी करवाऊंगा जो हमारे बचे हुए थे, कल करवाऊंगा। साथ के साथ में नौ मार्च तक, नौ मार्च रात को बारह बजे तक आपके लिए स्पेशल प्राइस ला दी गई है बम बम भोले के चक्कर में। महाशिवरात्रि के पावन दिन पर quick tricks by Sahil sir application के कोर्सेज पर तैयारी कोई भी हो, एग्जाम कोई भी हो, पढ़ना अपन को अपनी एप्लीकेशन अपने परिवार के साथ में। नौ मार्च तक ऑफर रहेगा, जिसमें आपको ये आरआरबी बैच में वही छह सौ रुपए का ऑफर आपको चल रहा है, वो कंटिन्यू बेसिस पे चल रहा है। आप अपनी एप्लीकेशन से एक ही बैच में आप सभी एग्जाम की तैयारी कर सकते हो। अगर आप मैथ का फाउंडेशन बैच लेना चाहते हो तो मात्र पांच सौ निन्यानवे में मैथ का फाउंडेशन आपको मिल जाएगा, जिसमें अर्थमेटिक, एडवांस सब कुछ आपको मिलने वाला है। जो हो चुका है वो रिकॉर्डेड, जो चल रहा है वो लाइव। बैच लेने का तरीका बहुत अच्छा हो चुका है। अब आपको पेड कोर्स में जाना है, उसके बाद में देखो आपको रेलवे मैथ फाउंडेशन चाहिए तो उस पर क्लिक करो, आरआरबी चाहिए तो उस पर क्लिक करो। यहां तो आपको ओरिजिनल प्राइस आपको दिख रही है सारी की सारी। आरपीएफ लेना है आरपीएफ पे क्लिक करो, हाँ अब साइंस लेना है साइंस पे करो, ठीक है। अब मान लो जैसे आप ज्वाइन पे क्लिक करोगे ना, वैसे ही आपका एक नंबर आएगा। अब नंबर पे सबमिट करते ही आपको लिंक आ जाएगी, उस लिंक के थ्रू आपको पेमेंट कर देना है और पेमेंट करते ही आपका कोर्स एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है भैया। हाँ, लिंक पे क्लिक करते ही आपको व्हाट्सएप मैसेज भी आ जाएगा और टेक्स्ट मैसेज भी आ जाएगा। सर कूपन कहां लगेगा? कूपन यहां लगेगा, जब आप पेमेंट करने जाओगे तो कूपन जरूर लगा लेना भाई, भैया कूपन जरूर लगा लेना। आरआरबी में छह सौ का कूपन है और इसमें दो सौ का कूपन है महाशिवरात्रि वाला, ठीक है। तो जाकर अभी ये आपको फिर फाइव नाइनटी नाइन का पड़ जाएगा, ठीक है भाई। चलिए, तो ये कूपन लगा लेना, हमें बताना पड़ता है सिस्टम को भी भाई कि ये, ये उपलक्ष्य है, इस उपलक्ष्य में हम दे रहे हैं, ठीक है, ठीक है। साथ के साथ टेस्ट सीरीज पर भी ऑफर चल रहा है, रेलवे की टेस्ट सीरीज आप ले सकते हैं जो बच्चा टेस्ट सीरीज लेना चाहता है। एक्सप्रेस बैच कंटिन्यू है, कैच the math तीन बजे होगा, छह बजे catch the reasoning, catch the science. ये टेलीग्राम चैनल पर पीडीएफ आपको मिलेगी मैथ बाय साहिल सर पर। बस सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता। जो मेरा ये फाउंडेशन बैच है इसमें पूरा सिलेबस जो कवर हो चुका है वो रिकॉर्डेड में, जो चल रहा है वो लाइव आपको मिलने वाला है।
बहुत अच्छे से पढ़ा रहा हूं, आराम आराम से पढ़ा रहा हूं, ये पहले ही बोल देता हूं, जिसकी बस की हो वो ले, जिसकी नहीं है वो कोई बात नहीं है, वरना आप दुनिया भर में पढ़ ही रहे हो। रिजल्ट मैं गारंटी देता हूं, मैं दूंगा रिजल्ट, मैं दूंगा रिजल्ट, ये गारंटी मेरी है, ठीक है। चलिए बाकी पढ़ाई करो, टेंशन मत लो, क्योंकि आपको हर बैच सस्ता मिल रहा है। हर बैच सस्ता की मतलब नहीं होती, ये बस ऑफर है, आप फायदा उठा सकते हो। साइंस का तीन सौ निन्यानवे में, रीजनिंग का चार सौ निन्यानवे रुपए में, ठीक है, मैथ का अपने हिसाब से बैचेस सारे चल रहे हैं, ठीक है। और अपनी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना quick tricks by Sahil sir, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको मजा आया होगा। बम बम बोले, हर हर शंभू। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में तीन बजे कैच the math, रात को आठ बजे आरपीएफ का पेपर। जय हिंद।